इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Robeta solar tablet को आंतर एक कान के मेनियर रोग नामक disorder की रोग थाम और इलाज के लिए इस्तिमाल किया जाता है। लक्षनों में चक्कर आना, यानि की वटेगो कान बजना, यानि की tinnitus और सुननी की क्षमता खोना शामिल है, जो संभवता कान में तरल पदार्थ के कारण होता है। यह दवा तरल पदार्थ की मात्रा को कम करके लक्षनों से राहत देने में मदद करती है। रोबेटा सोलर टेबलेट का अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे बिना तोड़े पानी के साथ निगला जाना चाहिए और हर दिन इसे एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लक्षनों से राहत पाने के लिए सही खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की जरूरत है। आपको इस दवा को कई महीनों तक लेने की जरूरत हो सकती है और भले ही आप बहतर महसूस करना करें लेकिन आपको इसे डॉक्टर द्वारा निर्धारित समय तक लेना चाहिए। आम साइड इफेक्ट में सिर्ध दर्ध, मितली और अपच यानी की डिस्पेपसिया शामिल हैं। आपको पेट में दर्ध और पेट फूल न भी हो सकता है। इस दवा को भोजन के साथ लेने से पेट की समस्याओं को कम करने में मदद मिल सकती है। इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको पेट का अलसर, अस्थमा या उच्छ या कम ब्लड प्रेश है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आपको उसे यह भी बताना चाहिए कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। अगर आप प्रेगनेंट हैं, प्रेगनेंट होने की कोशिश कर रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो भी अपने डॉक्टर से बात करें।